हेलो बच्चा लोग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel hard and deep physics with Hardeep sir. देखिए, हम जो बारहवीं क्लास का आपका फिज़िक्स का जो सिलेबस चल रहा है उसमें हम एक एक करके आगे बढ़ते जा रहे हैं। अब हम आपका चैप्टर नंबर जो टू चल रहा है, गाउस का नियम, Gauss's Law, जो RBSE बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड में है, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में कंबाइंड हमारा चलता है, उसके अंदर हम आज दूसरे लेक्चर पर पहुंच गए हैं और ये एक दो लेक्चर और इसमें लगेंगे और ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा सेकंड वाला। तो देखिए, पिछले लेक्चर के अंदर हमने बात की थी विद्युत फ्लक्स के बारे में, इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में, लेकिन आज भी कुछ इम्पोर्टेंट नोट मैंने हेडिंग डाल के लिखा है। ये विद्युत फ्लक्स का ही एक भाग है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का ही एक पार्ट है। बस आपको समझाने के नज़रिए से एक बार दोबारा रिवाइज भी हो जाएगा और अच्छे से ये आपको समझ भी आ जाएगा। तो उस पर हम बात करते हैं कि इसमें क्या होता है। देखिए, विद्युत फ्लक्स हमने जो पिछला जो लेक्चर पढ़ा था उसमें विद्युत फ्लक्स आपको मैंने बताया था क्या होता है। विद्युत क्षेत्र ई और एरिया ds दोनों का डॉट प्रोडक्ट, दोनों का बिंदु गुणनफल होता है। Electric field E and area ds दोनों का डॉट प्रोडक्ट होता है, उसमें से निकलने वाला फ्लक्स। और फ्लक्स का मतलब क्या होता है, कितनी लाइनें, कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, विद्युत क्षेत्र रेखाएं उस एरिया में से पास करती है। जैसे ये कोई एरिया मान लिया मैंने, जो इधर मैंने ड्रॉ किया ए बी सी डी, और यहाँ से क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो हैं इस तरीके से निकल रही हैं, विद्युत क्षेत्र रेखाएं निकल रही हैं, जिसको ई सदिश लगा के आप शो करते हो, ई वेक्टर। अब ये कितनी हैं आपको दिख रही हैं, चार हैं। <clears throat> तो इनकी संख्या ही क्या होती है, इनकी संख्या ही क्या होती है, इनकी नंबर काउंटिंग जो होती है वो क्या होती है, फ्लक्स होती है। तो ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, विद्युत फ्लक्स की बात हम कर रहे हैं, ठीक है भाई। अब देखिए, एक बात आपको आज और समझनी है कि अगर कोई भी प्लस क्यू चार्ज है, प्लस क्यू आवेश है, तो आपको मैंने पिछले चैप्टर में, पहला चैप्टर जो हम कंप्लीट कर चुके अच्छे से बताया था कि प्लस क्यू के लिए विद्युत क्षेत्र रेखाएं बाहर की ओर होती हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो होती हैं वो आउटवर्ड होती हैं, और जो माइनस क्यू होता है उसके लिए क्या होती हैं, अंदर की ओर होती हैं, इनवर्ड होती हैं। अब देखिए, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इसमें बाहर की ओर हैं, तो इसका फ्लक्स जो होता है वो विद्युत क्षेत्र रेखाएं बाहर की ओर, इसका फ्लक्स होता है पॉजिटिव, धनात्मक, इसका फ्लक्स पॉजिटिव होता है प्लस क्यू का, और माइनस क्यू का फ्लक्स नेगेटिव होता है, क्योंकि फ्लक्स का मतलब होता है रेखाओं का बाहर निकलना। यहाँ पर रेखाएं बाहर निकल रही हैं तो पॉजिटिव है ये, यहाँ पे रेखाएं अंदर आ रही हैं तो इसीलिए ये क्या है, नेगेटिव है, ठीक है ना। अब देखिए ये जो फ्लक्स लिखा था फाई ई बराबर E dot D S, E का मोड डी एस का मोड कॉस थीटा, ये केवल डी एस क्षेत्रफल से निकलने वाला फ्लक्स था। निर्गत का मतलब निकलने वाला, ये केवल डी एस से निकलने वाला फ्लक्स था। It is flux only through area D S. ये <clears throat> पूरे के पूरे सरफेस में से नहीं था। जैसे ये डायग्राम देख रहे हो आप, इसमें देखिए पूरी की पूरी सरफेस तो ये है एस, लेकिन और इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर इसको रख दिया, यानी कि अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ यहाँ पर, बिल्कुल हम ब्लैक बोर्ड पे जैसे समझते हैं, ये देखिए कोई भी सरफेस है एस, ठीक है, उस सरफेस को, उस सतह को, इसको मैंने, और ये देखिए बिल्कुल बंद है, बिल्कुल बंद है ना, देखो कहीं से भी खुली नहीं है, बिल्कुल बंद है। बंद एक पृष्ठ है, एक क्लोज्ड सरफेस है, और इलेक्ट्रिक फील्ड विद्युत क्षेत्र रेखाएं इस तरीके से हैं, उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया। और इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे बनता है, इस तरफ धनावेशित प्लेट लगा दो, पॉजिटिव प्लेट लगा दो, इस तरफ नेगेटिव प्लेट लगा दो, और पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर इलेक्ट्रिक फील्ड बन गया, विद्युत क्षेत्र बन गया। उसके अंदर इस सरफेस को रख दिया, इस सतह को रख दिया। अब इसमें से कितना फ्लक्स गुजरेगा उसको फाइंड करने के लिए, कितना फ्लक्स इसमें से पास होगा उसको फाइंड करने के लिए इसको छोटे-छोटे हिस्सों में काट देता हूँ। इस एस को छोटे-छोटे हिस्सों में ये काट दिया। देखो एक छोटा सा हिस्सा जो इसमें बन रहा है उसको नाम दे दिया ds। अब देखिए ds की अपनी कोई डायरेक्शन होगी, एक छोटा सा जो एरिया है उसकी अपनी, मान लीजिए उसकी डायरेक्शन ये है। अब आपको पता है कि हमेशा लंबवत होती है तो ऐसे कुछ होगी ds की, और E की डायरेक्शन आपको दिख ही रही है, E की दिशा आपको दिख रही है, E की और ds की दोनों की पता चली, दोनों में कोण थीटा है। तो इस ds में से तो फ्लक्स क्या निकलेगा, E डॉट ds निकलेगा। इस ds में से फ्लक्स क्या निकलेगा, E डॉट ds निकलेगा, E डॉट ds निकलेगा। लेकिन पूरी सतह में से कितना निकलेगा, आपको पता है आप समाकलन करते हो तो पूरी सतह में से समाकलन कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे इंटायर सरफेस एस के लिए, तो इंटीग्रेशन एस आ जाएगा, है ना। पृष्ठ समाकलन हमने पढ़ा था ना, जब आपको पिछले चैप्टर के अंदर जब पढ़ाया था तो उसके अंदर हमने स्टडी किया था। तो पूरे के लिए क्या कर देंगे, समाकलन, तो वही किया, संपूर्ण पृष्ठ से निर्गत flux, flux through entire area. तो देखिए मैंने इंटीग्रेशन कर दिया, फाई इज इक्वल टू समाकलन S E dot D S, यही डायग्राम हमने आपको समझाया है। फिर देखिए अगर अब ये सरफेस देखो बिल्कुल बंद है, बिल्कुल क्लोज्ड है, क्लोज्ड है तो क्या आ जाएगा, फ्लक्स थ्रू क्लोज्ड सरफेस, ठीक है ना। तो क्लोज्ड सरफेस के लिए फिर क्या होता है, अलग होता है रिजल्ट। बंद पृष्ठ से निर्गत फ्लक्स, तो यहाँ पे देखिए एक गोला, ये इंटीग्रेशन का निशान है, यहाँ पे एस सतह का नाम लिख दिया, इसके ऊपर यूँ गोला लगा दिया, बंद कर दिया पृष्ठ को, तो ये हो गया बंद पृष्ठ के लिए। देखिए बिल्कुल क्लोज्ड सरफेस के लिए इसको <clears throat> बंद करके लिख दिया। ये तो कुछ फ्लक्स की बात थी। अब देखिए आपको पता है जब भी आप डॉट प्रोडक्ट करते हो, ए डॉट बी करते हो, है ना, अब यहाँ पे क्या है कि ई डॉट डी एस, यानी कि फ्लक्स जो है वो अदिश गुणा है। क्या है, इसको क्या कहते हैं, अदिश गुणा, ग्यारहवीं में पढ़ा है आपने, और सदिश गुणा दो होता है। तो देखिए ये क्या है, flux is a scalar quantity. Flux क्या है, एक अदिश राशि है, ये याद रखना है आपको। फ्लक्स एक क्या है, अदिश राशि है, क्योंकि रिजल्ट इससे क्या आता है, अदिश आता है। ये कुछ और बातें थी फ्लक्स के बारे में जो आपसे करनी थी, ये फ्लक्स के बारे में आपको <clears throat> याद रखना है। अब हम बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आप वेट कर रहे हो जिस टॉपिक का बहुत टाइम से, उस टॉपिक की बात करते हैं, गाउस का नियम, Gauss's Law, गाउस का नियम। इसके ऊपर आज हम चर्चा करेंगे और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है फिजिक्स का, इसको हमें अच्छे से स्टडी करना है। तो देखिए शुरू करते हैं। हमने अभी अभी बात की है कि किसी भी पृष्ठ से जो फ्लक्स निकलता है, किसी भी बंद पृष्ठ से निकलने वाला फ्लक्स, पहले इतना ध्यान दो, पहले इतनी लाइन पे ध्यान दो, किसी बंद पृष्ठ से निकलने वाला फ्लक्स, और आपको पता है किसी बंद पृष्ठ से निकलने वाला फ्लक्स होता है इतना इतना, फाई ई बराबर समाकलन integration E dot D S, the flux through any closed surface, इतना याद रखिए। और flux through any closed surface is equal to इंटी, ये आपको पता है अभी भी पढ़ा, इंटीग्रेशन ई डॉट डी एस, और उसके बाद क्या आ जाता है, क्लोज्ड सरफेस है तो यहाँ पे लूप लगा देते हैं क्लोज्ड वाला, ये होता है। अब ये गाउस ने क्या बताया, गॉस ने बताया कि ये क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो होता है, बस इसको याद कर लो। ये क्या होता है, क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो होता है। क्यू क्या होता है, उस सरफेस जो हम जिस सतह की हम बात कर रहे हैं, जिस सरफेस की बात कर रहे हैं, उस सतह के अंदर कितना चार्ज बैठा है, उस सरफेस के अंदर कितना आवेश है, उस आवेश को क्यू कहते हैं। और एप्सिलॉन जीरो आप सबको पता है, एप्सिलॉन जीरो क्या होता है, आठ पॉइंट आठ पाँच चार एक गुणा दस की पावर माइनस ट्वेल्व, बारह coulomb square per newton metre square. इसको क्या कहते हो आप, <clears throat> निर्वात की विद्युतशीलता, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। तो वही बात बता रहे हैं कि फ्लक्स जो निकलता है किसी सतह से वो Q बटे एप्सिलॉन ज़ीरो होता है। फ्लक्स बंद पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश का एक बटे एप्सिलॉन ज़ीरो गुणा होता है। वही लिखा, आवेश का एक बटे एप्सिलॉन ज़ीरो गुणा होता है, यानी कि Q गुणा एक बटे एप्सिलॉन ज़ीरो, यानी कि Q बटे एप्सिलॉन ज़ीरो। इंग्लिश में देखो, the flux through any closed surface is one upon epsilon zero times of total charge bounded in that closed surface. ठीक है, यही बात हमने यहाँ पे की है। तो वही आ गया फाई ई बराबर E dot D S Q बटे एप्सिलॉन ज़ीरो। एप्सिलॉन ज़ीरो आठ पॉइंट आठ पाँच चार एक गुणा दस की पावर माइनस बारह कूलाम स्क्वायर पर न्यूटन मीटर स्क्वायर। निर्वात की विद्युतशीलता, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। और ये सेम यही चीज़ हमने आपको बता दी है, कोई दिक्कत नहीं है। और ध्यान रखना क्यू चार्ज जो है ना वो सरफेस के सतह के अंदर है, बाहर नहीं। यानी कि अगर ये कोई सतह है, ठीक है ना, ये मान ली कोई सरफेस है एस, इसको मैंने नाम दे दिया, इसको, इस घन को, इस क्यूब को एस नाम दे दिया, इसके बाहर प्लस क्यू आवेश पड़ा है, तो ये बाहर वाला काउंट नहीं होगा, बाहर प्लस क्यू वन है, अंदर प्लस क्यू टू है, तो इसमें से फ्लक्स देखिए प्लस क्यू टू की वजह से बाहर निकलेगा फ्लक्स, है ना, प्लस क्यू टू की वजह से बाहर निकलेगा ना, प्लस के लिए बाहर की ओर होती है लाइनें, प्लस क्यू टू की वजह से क्या निकलेगा, बाहर की ओर लाइनें निकलेंगी, बाहर की ओर फ्लक्स निकलेगा। तो वो जो फाई ई है वो यहाँ पे जो क्यू लिखोगे वो क्यू टू लिखोगे, क्यू टू बटे एप्सिलॉन ज़ीरो, ठीक है ना, और नहीं लिखोगे। और अगर यही सतह ऐसे है, सेम सतह की बात करते हैं, लेकिन अंदर जो आवेश है कोई भी आवेश नहीं है, बाहर पड़ा है plus Q one, capital Q पड़ा है बाहर, अंदर कुछ नहीं है, अंदर नहीं है तो अंदर का क्यू जीरो है, तो कोई फ्लक्स नहीं निकलेगा, <clears throat> इसमें से कोई फ्लक्स नहीं निकलेगा, ठीक है ना। सिमिलरली अगर अंदर माइनस का क्यू आवेश पड़ा है तो माइनस के लिए लाइनें अंदर की ओर होती हैं, तो माइनस के लिए अंदर की ओर लाइन्स होंगी, अंदर की ओर होंगी, तो यहाँ भी क्यू की जगह माइनस क्यू लिखा जाएगा, तो माइनस क्यू लिखोगे क्यू की जगह तो ये हो जाएगा माइनस क्यू बटे एप्सिलॉन ज़ीरो, तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, ऋणात्मक, नेगेटिव, यानी कि नेगेटिव चार्ज के लिए फ्लक्स नेगेटिव होता है, पॉजिटिव चार्ज के लिए फ्लक्स क्या होता है, पॉजिटिव होता है। ये बिल्कुल बेसिक चीज़ होगी। अब देखिए आपको कुछ चीज़ें नोट करनी है और वो ऐसी चीज़ें हैं जो फिज़िक्स के अंदर बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। बहुत सारी चीज़ें आएंगी अभी, लेकिन उससे पहले एक चीज़ ध्यान रखो जो मैंने अभी अभी बताई। अगर कोई आवेश नहीं है पृष्ठ के अंदर, अगर there if there is no charge in closed surface, इस सरफेस एस में, सरफेस कैसी भी हो सकती है, चलो ये मान लो मैंने ऊट पटांग सी मान लो एस, इसके अंदर कोई चार्ज नहीं है या सेम चार्ज है, प्लस क्यू है और माइनस क्यू, यानी कि सेम है, तो प्लस क्यू माइनस क्यू, तो टोटल चार्ज कितना हो गया, प्लस क्यू माइनस क्यू बराबर जीरो चार्ज। <clears throat> यहाँ ये प्लस का दो क्यू है तो ये माइनस का दो क्यू होना चाहिए। यहाँ तो <clears throat> मतलब पृष्ठ के अंदर कुल आवेश अगर जीरो है, पृष्ठ के अंदर सरफेस के अंदर टोटल चार्ज अगर जीरो है, if there is no charge in close surface, यदि बंद पृष्ठ में कोई आवेश नहीं है तो क्यू जीरो हो जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है फ्लक्स भी नहीं निकलेगा, क्योंकि फ्लक्स क्या हो जाएगा फिर क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो होता है फ्लक्स, तो जीरो बटे एप्सिलॉन जीरो आंसर जीरो आ गया। तो इसका मतलब क्या हो गया, आता है निर्गत फ्लक्स भी शून्य होगा, हेंस फ्लक्स डजेंट पास। <clears throat> समान आवेश हैं, एक प्लस का एक माइनस का, एक प्लस का क्यू माइनस का क्यू, या फिर कोई आवेश नहीं है तो कोई फ्लक्स नहीं पास करेगा। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कई बार <clears throat> है इसमें कुछ नहीं, ठीक है बच्चों। अब देखिए ये भी आपको ध्यान रखना है। अब हम प्रूफ करते हैं, आपको गॉस के नियम का, गाउस के नियम का प्रूफ पूछा जाए, चाहे कूलाम के नियम से पूछा जाए, चाहे सिंपल पूछा जाए, आपको क्या करना है, इस टॉपिक को करके आना है बस, ठीक है। और दूसरी बात मैं बता दूं, इसका जो प्रूफ अब हम करेंगे वहाँ पे एक स्टेप आपको रटना पड़ेगा और उसका कोई इलाज नहीं है, उसका रट्टा ही मारना पड़ेगा। और वो क्या याद करना पड़ेगा आपको, अभी याद कर लीजिए उसको, यहाँ पे मैं बताता हूँ। डी एस, डी एस सरफेस होती है ना, उसी की बात करते हैं। D S cos theta upon R square, R square का जो समाकलन होता है सतह एस पे, वो चार पाई होता है। देखो समाकलन तो करना ही करना है और बंद पृष्ठ पे करना है, आपको ये भी पता है, तो उसका समाकलन चार पाई होता है, ये आपको याद कर लेना, बाकी आपको याद रह जाएगा इजीली। अब देखिए इसमें करना क्या है, ये जो डायग्राम दिख रहा है ना सारा, इस डायग्राम को ही समझने की बात है। अब देखिए थोड़ा सा मैं डायग्राम को जूम करके आपको क्लियर करवा देता हूँ। देखिए ये सरफेस बनाई हुई है, ठीक है, एस सरफेस बनाई हुई है। इस एस सरफेस के अंदर, इसके अंदर है, अब देखो आवेश तो अंदर ही होगा, गाउस के नियम को प्रूफ करना है और गाउस का नियम क्या कहता है, पर अंदर होना चाहिए आवेश। तो इसके अंदर पॉइंट ओ के ऊपर एक चार्ज रख दिया, आवेश रख दिया प्लस क्यू, और इससे ठीक आर डिस्टेंस के ऊपर, ठीक आर, ये देखो डॉट डॉट लाइन जो बीच में दिख रही है, ठीक आर डिस्टेंस के ऊपर एक पॉइंट पी है जो बिल्कुल सरफेस के ऊपर है, पॉइंट पी है जहां पर एक हमने अल्पांश मान लिया डी एस, जो ये गोल गोल, ये गोल गोल बना हुआ है, ठीक है। डी एस एक क्या मान लिया, सरफेस एरिया मान लिया, अल्पांश मान लिया, इससे ठीक आर दूरी पर। तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती है, प्लस क्यू चार्ज है, प्लस क्यू आवेश है, सरफेस एरिया पृष्ठ मान लिया है कि ये, और प्लस क्यू आवेश के लिए, प्लस क्यू चार्ज के लिए हमेशा डायरेक्शन बाहर की ओर। तो ये देखिए विद्युत क्षेत्र की दिशा हमने पहले ही बनाई हुई है बाहर की ओर, तो ई वेक्टर देख सकते हो बाहर की ओर बना हुआ है। ये डी एस वेक्टर की डायरेक्शन होगी, ये डी एस की दिशा होगी, और ई और डी एस में कोण थीटा हो गया, ठीक है। और ये ओ से लेके ये पी तक की दूरी जो है, डिस्टेंस जो है वो आर होगी, O P is equal to R. अब देखो ई की वैल्यू क्या होगी, तो आप सबको पता है, हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था के क्यू बटे आर स्क्वायर होती है, इंटू आर कैप और लगा देते हैं दिशा बताने के लिए। के की वैल्यू होती है एक बटे चार पाई एप्सिलॉन जीरो, तो क्यू बटे आर स्क्वायर वैसे रहेगा, के को लिख देंगे एक बटे चार पाई एप्सिलॉन जीरो। विद्युत क्षेत्र मिल गया, हमें निकालना है फ्लक्स, तो डी एस से जो फ्लक्स निकलता है उसको डी फाई कर देते हैं, डी फाई ई, क्योंकि बाद में समाकलन हो जाएगा, है ना, इंटीग्रेशन हो जाएगा। क्या होगा इंटीग्रेशन, आपको भी पता है इंटीग्रेशन यहाँ नहीं होगा, पहले सीधा होगा ई डॉट डी एस, ये तो अभी अभी पढ़ा है। और ई डॉट डी एस को क्या लिखोगे, E D S cos theta, E D S cos theta लिख दोगे क्योंकि दोनों में एंगल देखो थीटा है। और ई की वैल्यू रख दोगे के क्यू बटे आर स्क्वायर, तो क्या बन जाएगा ई के क्यू बटे आर स्क्वायर, ये हो गया ई, फिर डी एस है आपके पास पड़ा है D S, E D S cos theta, तो ई की वैल्यू रख दी, डी एस कॉस थीटा पड़ा है, ठीक है। ये फ्लक्स आ गया डी फाई। टोटल फ्लक्स के लिए क्या कर दोगे, इसका समाकलन कर दोगे ऐसे और ऐसे, के क्यू बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा डी एस कॉस थीटा बटे आर स्क्वायर का समाकलन, और वो मैंने आपको बताया चार पाई होता है। तो यही काम है, इतना ही काम करना है, बिल्कुल आसान है देखो, बाकी करेंगे और समझ आ जाएगा। Proof of Gauss's law using Coulomb's law, Coulomb के नियम से गाउस के नियम का सत्यापन। पहले हिंदी में बताता हूँ फिर इंग्लिश में ये पूरा बताएंगे। क्या कहते हैं, माना एस एक बंद पृष्ठ है जिसके अंदर बिंदु ओ पर आवेश क्यू रखा है। यही बात, एस बंद पृष्ठ है, क्यू पर, ओ पर एक आवेश क्या रखा हुआ है, देखो यहाँ क्यू रखा हुआ है। फिर कहता संपूर्ण पृष्ठ को अनंत छोटे छोटे पृष्ठ अल्पांशों से मिलकर बना माना जा सकता है, ठीक है। छोटे छोटे अल्पांश ऐसे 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 काट सकते हैं। एक डी एस मान लिया यहाँ पे पी पॉइंट पे जो इससे आर दूरी पर है। बिंदु पी पर अवयव डी एस पर तीव्रता ज्ञात, तीव्रता ई है पता है आपको, डी एस से कोण ये थीटा बना रही है, बिल्कुल डी एस और ई में कोण थीटा है। तब ओ से आर दूरी पर तीव्रता, अब इस बिंदु से यानी कि इस प्लस क्यू की वजह से ओ से आर दूरी पर तीव्रता क्या होगी, वही चीज़ के क्यू बटे आर स्क्वायर, के होता है एक बटे चार पाई एप्सिलॉन जीरो, तो बन गया ये एक बटे चार पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू बटे आर स्क्वायर, और आर कैप दिशा के लिए लगा देते हैं। सेम चीज़ इंग्लिश में देखते हैं।
Let S be a closed surface in which charge plus Q is placed at point O. बिल्कुल ठीक है, S कोई क्लोज्ड सरफेस है, उसके अंदर O पॉइंट पे चार्ज प्लस क्यू रखा है, उसे आर डिस्टेंस पे पॉइंट P है और पॉइंट P पे एक सरफेस एलिमेंट ds है, जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन है, क्योंकि प्लस क्यू के लिए बाहर की ओर है, ये है, ds की ये दोनों में एंगल थीटा है और E की वैल्यू आपको पता है ये होती है, वही चीज़ लिखा है। Entire surface S is assumed to be divided into small surface element ds, छोटे छोटे एलिमेंट्स में काटा हुआ मान सकते हैं। एक एलिमेंट कंसीडर करते हैं ds at point P at r distance from point O। Intensity E at point P makes an angle theta with ds, then intensity at point P will be. तो सेम है ये, बिल्कुल वही चीज़ जो मैंने ऊपर बताई है। तो E मिल गया। अब फ्लक्स निकालना है, तो फ्लक्स के बारे में आपको पता है, flux through ds, ds से निकलने वाला flux d phi E is equal to E dot ds, E D S cos theta. E की वैल्यू रख दी चार पाई ए, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू बटे R square, D S cos theta वैसे ही पड़ा है। ई की वैल्यू, ई की जो वैल्यू है वो यहाँ पे हमने पुट कर दी है, ठीक है। <clears throat> क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन जीरो इकट्ठा कर दिया, डी एस कॉस थीटा बटे आर स्क्वायर अलग कर दिया। फिर आपको पता है संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाला फ्लक्स, निर्गत flux, flux through entire surface, तो समाकलन कर देते हैं, इंटीग्रेशन कर दिया इसका दोनों ओर। अब इंटीग्रेशन किया तो ये तो बाहर आ जाएगा इंटीग्रेशन से, इसका इंटीग्रेशन हुआ और डी एस कॉस थीटा बटे आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन मैंने बताया चार पाई आपको याद रखना है। और बात भी ऑब्वियस है, चार पाई आपको याद भी रह जाएगा, मुझे बताने की भी ज़रूरत नहीं थी, आपको बहुत ईजीली याद रह जाता। क्यों? <clears throat> क्योंकि मुझे ये प्रूफ करना है। तो ये क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन जीरो के गुणा में क्या लगाऊं, यानी कि इसको क्या रखूं कि आंसर क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो बचे। तो ऑब्वियस है चार पाई रखूं, चार पाई रखूं तो ये चार पाई से चार पाई कट जाएगा, बचेगा क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो। तो वही बात है, चाहे आप ऐसे याद कर लीजिए कि इसको मैं जैसे यहाँ लिखा है चार पाई, वी नो दैट, हम जानते हैं ये चार पाई होता है, इसको मैं चार पाई ही रखूँ, क्योंकि जब चार पाई रखूँगा, चार पाई से चार पाई कैंसिल, बचा क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो, और ये हमें प्रूफ करना था। यही तो है गॉस का नियम कि फाई ई जो फ्लक्स होता है वो क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो के बराबर होता है, और ये यहाँ से हमने क्या कर दिया, दोबारा से प्रूफ कर दिया।
ये आपका गॉसेस का, गॉस का जो है ये नियम था, और गॉस के नियम का स्टेटमेंट, और स्टेटमेंट यानी कि कथन, और कथन के बाद ही उसका प्रूफ हो गया। ठीक है भाई, अब देखिए बात करते हैं कुछ इम्पॉर्टेंट चीज़ों की जो आपको समझनी है और अच्छे से माइंड में फिक्स कर लेनी है। बहुत इम्पॉर्टेंट है, कुछ नोट हैं, कुछ याद करना है। वैसे ये बात मैं बता चुका हूँ, आपको दोबारा थोड़ी सी बात बता दूँ, इसी चीज़ को दोबारा एक्सप्लेन कर दूँ। फ्लक्स क्या है? फाई ई किसी सरफेस से जो बाहर निकलता है, जैसे ये कोई सतह है, इस सतह से बाहर फ्लक्स कितना निकलता है, तो इस सतह से बाहर फ्लक्स निकलता है, और ये बाहर फ्लक्स कितना निकलता है ये डिपेंड करता है किस पे, फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो। अब देखो एप्सिलॉन जीरो तो एक क्या है, कांस्टेंट है, तो एप्सिलॉन जीरो तो एक नियतांक है, वो तो फिक्स है, तो उस पर तो निर्भर ही नहीं करेगा फिर कि फाई। तो फाई केवल किस पे निर्भर कर रहा है, क्यू पे, ना ही इस बात पे निर्भर करता है कि इसका साइज क्या है, जो सरफेस है। अब देखो एक तो ये ले लिया बेलन, एक ये ले लिया गोला, और एक ये ले लिया मैंने क्या, एक घन। अब इन तीनों के अंदर आवेश समान पड़ा है, plus Q plus Q plus Q. तो मैं बताऊं तीनों की शेप अलग अलग है, लेकिन फ्लक्स, अब प्लस क्यू की वजह से फ्लक्स बाहर की ओर निकलेगा, यहाँ भी फ्लक्स बाहर की ओर निकलेगा, यहाँ भी फ्लक्स बाहर की ओर निकलेगा। तो इसके कारण फ्लक्स जो होगा तीनों में एक जैसा फ्लक्स होगा, फाई ई तीनों में एक जैसा निकलेगा, क्योंकि फ्लक्स केवल चार्ज, केवल आवेश पर निर्भर करता है, ओनली डिपेंड्स ऑन चार्ज, केवल चार्ज पर डिपेंड करता है फ्लक्स फाई, वो सरफेस कैसी है उस पर डिपेंड नहीं करता। यही चार्ज क्यू अगर टेढ़ी मेढ़ी सरफेस में रखा होता, अब क्यू की जगह अगर मैं क्यू की जगह मान लीजिए कि ये टेढ़ी मेढ़ी सरफेस है, यहाँ भी क्यू है, तो इसमें भी सेम फ्लक्स होगा। लेकिन अगर मान लीजिए इसको मैं दो क्यू कर दूँ, दो क्यू कर दूँ तो पता है क्या होगा, इन दोनों में बेलन में और घन में तो समान फ्लक्स निकलेगा, बेलन में और घन में तो समान फ्लक्स रहेगा इन दोनों में, इसमें डबल हो जाएगा इनका, क्योंकि इसका आंसर क्या आएगा, दो क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो, तो इसमें डबल हो जाएगा। तो यही लिखा है, देखिए अब चीज़ें समझते हैं। <clears throat> कहता है यदि दो <clears throat> समान परिमाण के विपरीत आवेश हों, if there are two charges of equal magnitude and opposite nature. अब देखिए एक प्लस क्यू का है, दूसरा माइनस क्यू का है, टोटल जोड़ना, नेट चार्ज क्या हो जाएगा, प्लस क्यू माइनस क्यू, तो ये कट जाएगा जीरो। अब टोटल चार्ज ही जीरो, तो फाई होता है क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो, क्यू की वैल्यू तो जीरो है, तो जीरो बटे एप्सिलॉन जीरो आंसर जीरो, तो कोई फ्लक्स नहीं निकलेगा। कैसे, क्या मतलब इसका, कोई फ्लक्स क्यों नहीं निकलेगा?
क्योंकि टोटल फ्लक्स पता है क्या होता है, कुल flux phi outward minus phi inward. Outward का मतलब बाहर निकलने वाला निर्गत और इनवर्ड का मतलब अंदर जाने वाला। अब देखो प्लस क्यू की वजह से बाहर निकलता है फ्लक्स, माइनस क्यू की वजह से अंदर आता है, दोनों ही इसके अंदर बिल्कुल रखे हुए हैं क्योंकि अंदर ही होना चाहिए आवेश, बाहर के आवेश, बाहर तो चाहे, बाहर तो चाहे ना हज़ार कूलाम का आवेश भी रखा हो इसके बाहर, तो भी इसमें से फ्लक्स जीरो निकलेगा, क्योंकि जब, जब क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो लिखते हैं तो उसमें क्यू जो होता है वो अंदर वाला होता है, इसके अंदर कितना है, ठीक है ना, ध्यान रखना ये। अब देखिए प्लस क्यू से जितनी लाइनें बाहर निकलेंगी माइनस क्यू की उतनी लाइनें अंदर आएंगी, तो इसका मतलब अंदर आने वाली लाइनें इनवर्ड और बाहर निकलने वाली लाइनें दोनों बराबर हैं, और लाइनों की संख्या ही तो फ्लक्स होती है, यानी कि अंदर आने वाला फ्लक्स और बाहर जाने वाला फ्लक्स दोनों बराबर हैं, तो इसका मतलब दोनों बराबर हैं, है ना, दोनों बराबर हैं तो ये दोनों कट जाएंगे, आंसर क्या आ जाएगा जीरो, टोटल फ्लक्स जीरो। अब एक, अब यही अगर बात करें हम कि यही अगर प्लस क्यू की जगह प्लस का दो क्यू होता और माइनस का होता क्यू, अब देखिए प्लस का दो क्यू होता अगर ये, तो ये डबल हो गया, डबल हो गया तो यहाँ से लाइनें क्या निकलती, डबल निकलती, इसकी तुलना में डबल। अब अगर यहाँ से मान लीजिए चार लाइनें निकल रही हैं, तो समझो प्लस क्यू से चार लाइनें निकल रही हैं और माइनस क्यू से चार लाइनें ही अंदर आ रही हैं, तो अंदर आने वाली लाइनें और बाहर जाने वाला फ्लक्स, अंदर आने वाला फ्लक्स भी चार, बाहर जाने वाला भी चार, तो यहाँ हो जाता चार माइनस चार, तो आंसर क्या आता जीरो। ये तो ये बात थी। अगर ये प्लस क्यू की बजाय होता प्लस का दो क्यू, प्लस का दो क्यू, तो आने वाली लाइनें और ये तो माइनस का क्यू ही होता, तो आने वाली लाइनें तो चार ही होती, लेकिन जाने वाली लाइनें क्या हो जाती, आठ हो जाती कि नहीं, आठ हो जाती। तो अब यहाँ हो जाता बाहर निकलने वाली निर्गत आठ माइनस निवेशी चार, आउटवर्ड माइनस इनवर्ड, तो आंसर चार आता, फ्लक्स फिर जीरो नहीं होता, धनावेशित होता <clears throat> क्योंकि धनावेश ज़्यादा था। देखो टोटल चार्ज फिर निकालते तो क्या निकालते, प्लस का दो क्यू माइनस का क्यू, चार्ज निकलता क्यू, तो आंसर आ जाता क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो। तो फ्लक्स क्या आ जाता, फ्लक्स क्या आ जाता टू क्यू माइनस क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो, यानी कि क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो धनावेशित आ जाता। अब अगर यही बात करूं मैं कि माइनस का होता दो क्यू और प्लस का होता ओनली क्यू, माइनस वाला डबल कर दिया। अब सोचिए फाई निर्गत निकलने वाला फ्लक्स कहाँ से निकलता, प्लस क्यू से, प्लस क्यू से तो चार ही लाइनें निकलती, प्लस क्यू से तो चार ही लाइनें निकलती, लेकिन अंदर कितनी लाइनें आती माइनस क्यू में, आपको पता है आठ लाइनें आती, सात, आठ, क्योंकि ये डबल है उससे, और ये माइनस भी है, और माइनस वाला आपको पता है लाइनें अंदर खींचता है। अंदर आती आठ लाइनें, बाहर जाती चार, तो यहाँ पे देखिए क्या है, आउटवर्ड बाहर जाती चार, इनवर्ड अंदर आती आठ, निर्गत निवेशी, निवेशी अंदर आना, निर्गत बाहर निकलना, आंसर आता माइनस का चार। तो देखिए फ्लक्स होता ऋणावेशित, क्योंकि ऋणावेश ज़्यादा था, प्लस का क्यू था, माइनस का दो क्यू था, जब दोनों को जोड़ो तो आंसर आता है माइनस का क्यू, तो आंसर आता माइनस का क्यू बटे एप्सिलॉन ज़ीरो। यही बात हम आगे पढ़ने वाले हैं। <clears throat> ये बात हम पढ़ चुके हैं। किसी पृष्ठ से निकलने वाला फ्लक्स उसकी आकृति पर निर्भर नहीं करता, बल्कि केवल मात्र उसमें रखे आवेश की मात्रा पर निर्भर करता है। Flux through any close surface is independent from shape of surface. अब ये सिलेंडर है शेप में, ये क्यूब है शेप में, लेकिन दोनों में चार्ज क्या है, plus two Q plus two Q, तो दोनों का जो फ्लक्स है वो क्या है, फाई वन भी टू क्यू बटे एप्सिलॉन ज़ीरो, फाई टू भी टू क्यू बटे एप्सिलॉन ज़ीरो है। सिलेंडर का फ्लक्स भी इतना, क्यूब का भी इतना, दोनों फ्लक्स इक्वल हैं, कितने हैं, two Q upon epsilon zero. इसीलिए क्या आ गया आंसर, बिल्कुल सेम आ गया। वही लिखा है independent from shape, it depends only upon amount of charge present in it. इसमें कितना चार्ज अमाउंट है उस पर डिपेंड करता है, और किसी बात पे ये डिपेंड नहीं करता। ठीक है, अगर यहाँ पे three Q three Q charge होता तो three Q by epsilon zero, three Q by epsilon zero. अगला देखिए वही बात, यदि बंद पृष्ठ में प्रवेश करने वाली विद्युत क्षेत्र रेखाओं से निर्गत संख्या, निर्गत रेखाओं की संख्या अधिक है तो फ्लक्स धनात्मक होता है, क्योंकि मैंने पहले ही बोला कि फाई जो होता है निर्गत माइनस फाई निवेशी होता है, तो निकल ज़्यादा रही है, प्रवेश कम करनी है। इसका मतलब कुछ ऐसा इसके अंदर है जो रेखाओं को बढ़ा रहा है, जो नंबर ऑफ लाइंस को इंक्रीज कर रहा है, और आपको पता है नंबर ऑफ लाइंस वही इंक्रीज कर सकता है जो नंबर ऑफ लाइंस जो बाहर छोड़े, और नंबर ऑफ लाइंस रेखाओं को बाहर कौन छोड़ता है, प्लस आवेश। इसका मतलब पक्का है उसमें क्या रखा है, प्लस आवेश रखा है। इसका मतलब इसी तरीके से यहाँ देखिए दोनों डायग्राम, अगर पॉजिटिव चार्ज रखा हो तो फ्लक्स क्या होता है, पॉजिटिव होता है। विद्युत क्षेत्र रेखाओं से निर्गत रेखाओं की संख्या अधिक है तो फ्लक्स धनात्मक होगा, पृष्ठ के भीतर धनावेश होगा। If number of electric field lines coming out sir, coming out surface, surface से आउट आ रही है, वो greater than to that of coming in, then flux is positive, there will be positive charge inside the surface. ठीक है, सरफेस के अंदर पॉजिटिव चार्ज है अगर रेखाएं बढ़ रही हैं, और वाइसी वर्सा मतलब अगर रेखाएं, अगर नंबर ऑफ लाइंस कम हो रही हैं, देखिए यहाँ फोर लाइंस थी, टू रह गई, इसका मतलब टू लाइंस एब्जॉर्ब हो गई बीच में कहीं, और एब्जॉर्ब कौन करता है आपको पता है, माइनस का जो चार्ज होता है, माइनस का क्यू चार्ज अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, तो दो लाइंस उसने एब्जॉर्ब कर ली, सेम यहाँ पर। ठीक है, तो इसका मतलब उसमें माइनस चार्ज है, तो फ्लक्स भी क्या है, नेगेटिव है। तो फ्लक्स क्या आ जाएगा, फाई इज इक्वल टू, यहाँ तो plus Q by epsilon zero, यहाँ आ जाएगा minus Q by epsilon zero.
ठीक है दोस्तों, तो ये आपका क्या था बच्चों, आज का पूरे का पूरा आपका लेक्चर था। मुझे लगता है आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मैं थोड़ी सी बात बता देता हूँ, इतनी ही बात। एक तो आपको ये ध्यान रखना है आज के लेक्चर में कि D S cos theta upon R square जो होता है वो फोर पाई होता है, आपको इसका रट्टा मार लेना है और कुछ भी नहीं है। <clears throat> दूसरी बात ये याद रखनी है कि डी एस से जो निकलता है, डी एस से जो निकलता है फ्लक्स वो तो होता है ई डॉट डी एस। पूरे एस से जो निकलता है तो डी एस का समाकलन करेंगे तो एस मिलेगा। वो कितना निकलता है, वो निकलता है समाकलन ई डॉट डी एस का इंटीग्रेशन। और अगर सरफेस क्लोज है एस के लिए, अगर सरफेस क्लोज है, बंद पृष्ठ है, तो उसके लिए यहाँ पे बंद पृष्ठ का चिन्ह लगा देते हैं, बंद पृष्ठ वक्र के लिए यहाँ ये लग जाता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखनी है। फिर ये क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो होता है, किसने बताया, गाउस ने, इसका प्रूफ भी किया। फिर ये भी ध्यान रखना है क्यू जो है वो चार्ज होता है जो अंदर है सरफेस के, बाहर वाला नहीं लेना हमें, सरफेस के अंदर, सतह के अंदर वाला आवेश होता है ये, ठीक है ना। फिर ये जो फ्लक्स जो होता है ई डॉट डी एस या क्यू बटे एप्सिलॉन जीरो, ये केवल क्यू पे निर्भर करता है कि अंदर कितना आवेश है, इस बात पे नहीं कि सतह कैसी है। सतह चाहे बेलन हो, चाहे गोला हो, चाहे सिलेंड चाहे सिलेंडर हो, चाहे स्फीयर हो, चाहे क्यूब हो, घन हो, सबके लिए ये एक जैसा होगा अगर सब में चार्ज एक जैसा है, plus Q plus Q plus Q. लेकिन अगर किसी एक में भी मैं कर दूं प्लस, जैसे इसमें घन में क्यूब में प्लस टू क्यू कर दिया, तो इन दोनों से इन दोनों से ही इसमें फ्लक्स डबल हो जाएगा निकलने वाला। ठीक है दोस्तों, ये आपका आज का लेक्चर था। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग शेयर करें और हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स।